एक समय की बात है, धनपुरा के हलचल भरे कस्बे में हरिशंकर नाम का एक कंजूस आदमी रहता था। वह अपनी अविश्वसनीय कंजूसी के लिए दूर दूर तक जाने जाते थे। एक एक पैसा बचाने के प्रति हरिशंकर का जुनून पौराणिक था और पूरे क्षेत्र में सबसे सख्त आदमी के रूप में उनकी प्रतिष्ठा पड़ोसी गांवों के कानों तक भी पहुंच गई थी। गर्मी के एक दिन जब शहर में चिलचिलाती धूप पड़ रही थी, खबर फैल गई कि धनपुरा में एक शानदार सर्कस आ रहा है। सर्कस ने कलाबाजों, बाजीगरों और स्टार आकर्षण, एक जादुई बात करने वाला तोता का वादा किया था। शहर में हर कोई उत्साह से भरा हुआ था, यह नजारा देखने के लिए उत्सुक था। हरिशंकर कंजूस होने के कारण शुरू में सर्कस में भाग लेने के लिए अपनी मेहनत की कमाई छोड़ने के विचार का मजाक उड़ाते थे। लेकिन जैसे ही उसने तोते की असाधारण क्षमताओं के किस्से सुने, उसके मन में जिज्ञासा जाग उठी। वह ऐसे अद्भुत प्राणी को प्रत्यक्ष रूप से देखने के विचार को रोक नहीं सका। बड़ी अनिच्छा के साथ हरिशंकर सर्कस के मैदान में गए। जैसे ही उसने प्रवेश किया, उसने जीवंत रंगों और जीवंत माहौल को देखा, लेकिन वह अपनी मितव्ययी मानसिकता से छुटकारा नहीं पा सका। उसने भोजन स्टालों पर नजर डाली, लेकिन कीमतों ने उसे परेशान कर दिया। इसके बजाय उन्होंने एक भुनी हुई मूंगफली खा ली। उन्हें यकीन हो गया कि यह पूरे शो में चलेगी। जैसे ही भीड़ मंच के चारों ओर इकट्ठा हुई, सर्कस मास्टर ने केशव नाम के जादुई तोते का परिचय दिया। तोता एक सुनहरे स्टैंड पर बैठ गया और दर्शक प्रत्याशा में चुप हो गए। केशव ने चारों ओर देखा और कहा, नमस्ते मेरे दोस्तों, मैं इस दर्शकों में से किसी की भी एक इच्छा पूरी कर सकता हूं। भाग्यशाली कौन होगा? हरिशंकर की आंखें लालच से चमक उठीं। वह आगे बढ़ा और अपना हाथ उठाया, यह सोचते हुए कि वह कितनी संपत्ति जमा कर सकता है। ओह बुद्धिमान केशव, उन्होंने कहा, मैं सोने के सिक्कों की कभी न खत्म होने वाली थैली की कामना करता हूं। तोते ने सिर हिलाया और चिल्लाकर कहा, ऐसा ही होगा। अचानक हरिशंकर के सामने एक बड़ी बोरी प्रकट हुई जो चमचमाते सोने के सिक्कों से भरी हुई थी। भीड़ आश्चर्य से हांफने लगी। हरिशंकर का हृदय खुशी से उछल पड़ा। उसने सारी विलासिता की चीजें खरीदने की कल्पना करते हुए बोरी को कसकर पकड़ लिया, लेकिन जैसे ही वह जाने के लिए मुड़ा, जादुई तोते की आवाज सुनाई दी। याद रखें हरिशंकर, पैसा खुशी ला सकता है, लेकिन यह प्यार, हंसी या दोस्ती नहीं खरीद सकता। हरिशंकर, जो अपनी नई संपत्ति से अंधा हो गया था, उसने तोते की बुद्धि को नजरअंदाज कर दिया और अपने सिक्के गिनने के लिए घर चला गया। उसने अपने आप को अपने कमरे में बंद कर लिया, अपने लालच में डूबा हुआ, अपने धन को गिनता और गिनाता रहा। दिन हफ्तों में बदल गए और हरिशंकर और अधिक अकेले हो गए। उनके साथ रहने के लिए केवल उनका सुनहरा खजाना ही बचा था।